यशायाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय बयालीस। यशायाह अध्याय बयालीस। मेरे दास को देखो, जिसे मैं संभाले हूँ, मेरे चुने हुए को देखो, जिससे मेरा जी प्रसन्न है। मैंने उसमें अपना आत्मा समवाया है। वह अन्य जातियों के लिए न्याय को प्रकट करेगा। वह न चिल्लाएगा और न ऊँचे शब्द से बोलेगा और न सड़क में अपनी वाणी सुनाएगा। वह कुचले हुए नरकटों को न तोड़ेगा और न टिमटिमाती बत्ती को बुझाएगा। वह सच्चाई से न्याय चुकाएगा। वह न थकेगा और न हिया खोएगा, जब तक वह न्याय को पृथ्वी पर स्थिर न करे और द्वीपों के लोग उसकी व्यवस्था की बाट जोहेंगे। ईश्वर जो आकाश का सृजने वाला और तानने वाला और उपज समेत पृथ्वी का फैलाने वाला और उस पर के लोगों को सांस और उस पर के चलने वालों को आत्मा देने वाला यहोवा है। वह यो कहता है कि मुझ यहोवा ने तुझको धर्म की रीति से बुलाया और मैं तेरा हाथ पकड़कर तेरी रक्षा करूँगा। मैं तुझे प्रजा के लिए वाचा और जातियों के लिए प्रकाश ठहराऊँगा कि तू अंधों की आँखें खोले और बंधुओं को बंदीगृह से निकाले और जो अंधियारे में बैठे हैं उनको काल कोठरी से निकाले। मैं यहोवा हूँ, मेरा नाम यही है और मैं अपनी महिमा दूसरे को न दूँगा और जो स्तुति मेरे योग्य है वह खुदी हुई मूर्तों को मिलने न दूँगा। देखो, पहली बातें तो हो चुकी है और मैं नई बातें बताता हूँ। उनके लिए होने से पहले मैं तुमको सुनाता हूँ। हे समुद्र पर चलने वालों, हे समुद्र के सब रहने वालों, हे द्वीपों, अपने रहने वालों समेत तुम सब यहोवा के लिए नया गीत गाओ और पृथ्वी की छोर से उसकी स्तुति करो। जंगल और उसमें की बस्तियाँ और केदार के बसे हुए गाँव जय जयकार करे। सेला के रहने वाले जय जयकार करे। वे पहाड़ों की चोटियों पर से ऊँचे शब्द से ललकारे। वे यहोवा की महिमा प्रकट करे और द्वीपों में उसका गुणवादन करे। यहोवा वीर की नाई निकलेगा और योद्धा के समान अपनी जलन भड़काएगा। वह ऊँचे शब्द से ललकारेगा और अपने शत्रुओं पर जयवंत होगा। बहुत काल से तो मैं चुप रहा और मौन साधे रहा और अपने को रोकता आया, परंतु अब जच्चा की नाई चिल्लाऊँगा। मैं हाँफ हाँफ कर सांस भरूँगा। मैं पहाड़ों और पहाड़ियों को सुखा डालूँगा और उनकी सब हरियाली को भुलसा दूँगा और नदियों को द्वीप कर दूँगा और तालों को सुखा डालूँगा। मैं अंधों को एक मार्ग से ले चलूँगा जिसे वे नहीं जानते। मैं उनको उस पथों से चलाऊँगा जिन्हें वे नहीं जानते। मैं उनके आगे अंधियारे को उजाला करूँगा और टेढ़े मार्ग को सीधा करूँगा।
मैं ऐसे ऐसे काम करके उनको त्याग न दूँगा। जो लोग खुदी हुई मूर्तों पर भरोसा रखते हैं और ढली हुई मूर्तों से कहते हैं कि तुम हमारे परमेश्वर हो, उनको पीछे हटना और अत्यंत लज्जित होना पड़ेगा। हे बहरो, सुनो। हे अंधो, आँख खोलो कि तुम देख सको। मेरे दास को छोड़ कौन अंधा है और मेरे भेजे हुए दूत के तुल्य कौन बहिरा है? हे मेरे मित्र के समान कौन अंधा है और यहोवा के दास के तुल्य अंधा कौन है? तू बहुत सी बातों पर दृष्टि करता है, परंतु उनकी चिंता नहीं करता। कान तो खुले हैं, परंतु सुनता नहीं। यहोवा को अपने ही धर्म के निमित्त यह भाया कि वह व्यवस्था की बढ़ाई अधिक करे, परंतु ये लोग लूट गए हैं। ये सब के सब गड्ढे में फंस गए और कालकोठरियों में बंद किए गए हैं। ये पकड़े गए और कोई इनको नहीं छुड़ाता। इनका धन छीन गया है और कोई उसे फेर देने की आज्ञा नहीं देता। तुम में से कौन इस पर कान लगाएगा? कौन ध्यान धर के होनहार के लिए सुनेगा? किसने याकूब को लुटवाया और इसराइल को लुटेरों के वंश में कर दिया है? क्या यहोवा ने यह नहीं किया जिसके विरुद्ध हमने पाप किया और जिसके मार्गों पर उन्होंने चलना न चाहा और उसकी व्यवस्था को उन्होंने न माना? इस कारण उसने उसके ऊपर अपने क्रोध की आग भड़काई और युद्ध का बल चढ़ाया। और यद्यपि आग उसके चारों ओर लग गई तो भी वह न जानता था, वरन वह जल भी गया तो भी उसने कुछ मन नहीं लगाया।